Hello friends, mai Hu Rajan और स्वागत है आपका हमारे channel tailoring guruji पर। आज एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ जिसके लिए आप लोग बहुत दिन से रिक्वेस्ट कर रहे थे, आसन का फार्मूला। कैसे आप आसन निकालोगे, आसन का पूरा फार्मूला होता क्या है, salwar के लिए, ladies pant के लिए, चूड़ीदार के लिए, patiala के लिए, plazo के लिए किस तरीके से आसन लेना है, लंबाई के हिसाब से, हिप के हिसाब से पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि आप ही का पसंदीदा टॉपिक है। जो लोग चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के शानदार वीडियो को। देखिए, ये एक सिंपल सा डायग्राम है एक salwar का। मैं सबसे पहले ये बता देता हूँ आसन बोलते किसको हैं। तो salwar ये इस प्रकार से आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखना, इसको अब मैं तिरछा करता हूँ, ये ऐसे, ये आसन लिखा हुआ है, लेकिन आसन कहाँ तक आएगा, यहाँ मियानी लगती है और यहाँ से लेकर के ये वाला जो पूरा हिस्सा है ये आसन होता है। कमर बेल्ट इंक्लूड होता है जिन जिन pajama के पैटर्न्स में, जैसे कि salwar, patiala, chudi dar, जिसमें भी बेल्ट लगता है, कमर पट्टी, वो इंक्लूड होता है इस आसन में, ठीक है। चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ कैसे। अगर आप जल्दबाजी में हैं ये वीडियो यहीं पर स्किप कर सकते हैं। जिनको सीखना है वीडियो पूरा अंत तक देखना, बहुत ही बारीक नॉलेज देने वाला हूँ आसन के लिए। सबसे पहले ये एक पेपर पे मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ, ब्राउन पेपर शीट है। एक सीधा निशान लेते हैं, ठीक है, ये इस प्रकार से, ये बिल्कुल सीधा निशान हो गया। इसके बाद जैसे हम नॉर्मली क्या करते हैं, लंबाई नापते हैं किसी भी salwar का। तो लंबाई के लिए मैं नहीं बता रहा हूँ, लंबाई आप नापोगे तो उसमें एक चीज़ का ध्यान रखना, जैसे आप salwar बना रहे हो तो हम क्या करते हैं, पाँच इंच लंबाई को यहाँ पर इस तरह से छोड़ देते हैं, इंची टेप को पाँच इंच इधर रख देते हैं, पाँच इंच पे रखे और जो लंबाई हमको लेना है वो लेते हैं। ये सभी लोग जानते हैं, बिल्कुल हर एक बिगिनर्स को ये बात मालूम होगी। तो मान के चलो जैसे salwar की लंबाई है अड़तीस इंच का, तो ये अड़तीस इंच का हम निशान वगैरह लगा देंगे, वो सिंपल प्रोसेस है, उधर नहीं जाते, ठीक है। पाँच इंच छोड़ करके लगाते हैं, ये चीज़ मुझे बताना था। उसके बाद जैसे हम आसन का निशान लगाते हैं यहाँ पर आकर के, तो यहाँ पर भी हम पाँच इंच छोड़ करके आसन का निशान लगाते हैं, जैसे साढ़े तेरह, चौदह, तेरह, जो भी आप निशान लगाते हो ना। जैसे मैं यहाँ पे समझाने के लिए चौदह इंच पे लगा रहा हूँ, ये देखो, ये इस प्रकार से हम लगाते हैं और यहीं से आपका जो salwar का घेर है वो इस प्रकार से घूमता है, ठीक। ये ऐसे salwar बना रहे हो, चूड़ीदार बना रहे हो, जो भी है, तो यही वाला एरिया आसन होता है। कहाँ तक का, ये स्पेशल यहाँ तक का जो एरिया है ये आसन कहलाता है, ठीक है। ऊपर का आपका पाँच इंच का कमर बेल्ट जो छूटा हुआ है और ये टोटल जो चौदह इंच पे उंगली रखी है मैंने, वहाँ तक का एरिया आपका आसन होता है। इसी को आप कैसे पहचानोगे कि कितना इंच पर लगाना है, सिंपली एक चार्ट के माध्यम से समझा रहा हूँ। इस वीडियो के लिए बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आप सभी के आए थे, तो उस हिसाब से इस वीडियो पे लाइक भी आना चाहिए। फटाफट से लाइक का बटन दबाओ अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, और कमेंट करके बताना कि आपकी जो रिक्वायरमेंट थी वो पूरी हुई कि नहीं हुई। देखिए सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, pajama के लिए aasan formula, salwar, ladies pant, chudi dar, patiala, plazo के लिए, मतलब सभी में काम आएगा। लंबाई देखिए, लंबाई एक मैंने अनुमानित लंबाई लिखी है जो कि सभी में अड़तीस इंच लिखा हुआ है, ठीक है। ये चालीस भी हो सकता है, इकचालीस भी हो सकता है, कम भी हो सकता है।
लेकिन आपको ध्यान कहाँ देना है, हिप के ऊपर ध्यान देना है। जैसे चौंतीस इंच का हिप है तो आसन का निशान आपका तेरह इंच पे आएगा, छत्तीस का आसन साढ़े तेरह पे आएगा, अड़तीस इंच हिप है तो चौदह पे आएगा, चालीस इंच का हिप है तो साढ़े चौदह पे आएगा, ठीक है। बयालीस का अगर हिप है तो पंद्रह इंच पे आएगा, चवालीस इंच का हिप है तो साढ़े पंद्रह पे आएगा। इस तरीके से बनेगा ये पूरा आपका aasanformula। इसका आप ले सकते हो एक स्क्रीनशॉट। और आप सभी को बता दूं कि इसमें सभी तरह का जो मार्जिन होता है, जैसे हम हाफ इंच, एक इंच, जो भी मार्जिन कभी-कभी लेते हैं वो सब मार्जिन ऐड है, तो आपको एक्स्ट्रा मार्जिन देने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरा ऐड करके हमने आपको दिया है, केवल आपको इसी तरह से हिप के अकॉर्डिंग आसन का निशान लगाना है। अब बहुत ही एक विशेष और ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, ये aasanformula एवरेज जो सलवार पैटर्न्स बनते हैं उनके हिसाब से बनाया गया है। जैसे यहाँ पर देखते हैं, ये एक सलवार है, इसका चलिए आसन नाप करके देखते हैं। आज इस टॉपिक को मैं पूरा क्लियर करने वाला हूँ। तो जैसे आपके पास भी कटिंग के लिए आता है ना, तो इस तरह का अगर पुराना नाप का कपड़ा आया है तो ये चीज़ आपको नाप करके देखना है। जैसे इनका आसन आ रहा है साढ़े चौदह इंच का, तो हम गैस कर सकते हैं इनका हिप कितना होगा, साढ़े चौदह है तो अड़तीस या चालीस इंच का ही हिप होगा। हिप के हिसाब से आसन का फार्मूला मैंने आप लोगों को बताया है, लेकिन फिर भी इस तरह से जब भी आपके पास अगर पुराने कपड़े आ रहे हैं तो आप आसन का नाप लो। बॉडी मेजरमेंट में आसन बहुत मुश्किल होता है नापने के लिए, लेकिन अगर पुराने कपड़े हैं तो आसन का नाप आप अच्छे से लीजिए। अगर आपने बॉडी मेजरमेंट लिया, इस चार्ट को आप फॉलो कर सकते हैं। बॉडी मेजरमेंट में भी आसन को नापा जा सकता है, उसके लिए कभी और डिस्कस करेंगे। तो ये चीज़ मुझे बतानी थी। दूसरा, कमर बेल्ट के लिए बहुत से लोग पूछते हैं कि सर कमर बेल्ट की कटिंग कैसे होती है। तो इसके लिए मैं बहुत ही आसान आप लोगों को तरीका बता रहा हूँ। जो आपका हिप है उसमें आप 10 इंच प्लस करोगे और उस हिसाब से आपका कमर बेल्ट बैठ जाता है। 8 इंच भी प्लस करेंगे तो भी चलेगा, 8 इंच 10 इंच बढ़ा करके कमर बेल्ट को काटा जाता है। जैसे मान के चलो हिप कितना है 38 इंच का, तो 48 पे आप काट सकते हो या 46 पे भी काट सकते हो कमर बेल्ट टोटल, ठीक है। तो ये सभी जानकारियाँ होती है। सलवार पैटर्न्स के लिए आगे बहुत सारी वीडियोस आप लोगों के लिए ऐसे मैं लेकर के आऊँगा जो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। तो फ्रेंड्स ये मैंने एक आइडिया आप लोगों को दिया, इस प्रकार से आप कर सकते हो। और अगर आपको चाहिए कि आसन के लिए मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करूं और कुछ चीज़ें बताऊं तो आप कमेंट्स में लिख सकते हो। मैंने हिप के अकॉर्डिंग आपको बता दिया है, 34 इंच हिप से मैंने शुरू किया। इससे कम के लिए भी हो सकता है, जैसे इससे कम हिप है, 32 का हिप है, 30 का हिप है, तो आसन आपका और कम होगा, साढ़े बारह, बारह इस तरीके से होगा। मैंने 34 से स्टार्ट किया, नॉर्मल मेजरमेंट पे मैंने फोकस किया है जिसकी सबसे ज़्यादा लोगों को ज़रूरत होती है। एक बार फिर से देख लेना, 34 के लिए 13 इंच है और इस तरह से आपका आसन जो है बढ़ते बढ़ते जाएगा। मतलब 34 पे 13 रखना है और हिप 2 इंच बढ़ने पर हाफ इंच आसन बढ़ेगा। ये एक सिंपल सा लॉजिक है।
ये चीज़ मैंने आप लोगों को बताया है। तो बस फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही। ये चार्ट आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।